हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rama Sir में। आज की इस वैकेंसी डिटेल्स में हम डिस्कस करने वाले हैं लेडी सुपरवाइजर नई भर्ती 2023 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, कर्मचारी चयन आयोग की नई वैकेंसी स्नातक पास यानी ग्रेजुएट लोग अप्लाई कर सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ महिला कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं। स्पेशल भर्ती महिलाओं के लिए निकाली गई है। तो चलिए बिना देर के स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और समझते हैं संपूर्ण वैकेंसी डिटेल्स के बारे में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, सबसे पहले बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की। जो हमारा एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है वो 26/9/2023 से स्टार्ट हो चुका है, अर्थात कल से ही फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो चुका है। Last date for apply online की बात करें तो 25/10/2023 इसके लिए लास्ट डेट निर्धारित किया गया है। जी हाँ दोस्तों, 25 अक्टूबर 2023 last date form fill up के लिए किया गया है, लेकिन फीस पेमेंट के लिए दो दिन का अतिरिक्त समय दिया गया है। 27/10/2023 तक आप फीस पेमेंट कर सकते हैं, यानी ऑनलाइन एग्जाम फीस पेमेंट कर सकते हैं। फोटो सिग्नेचर करने के लिए, फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए दो दिन का अतिरिक्त समय दिया गया है। 29/10/2023 तक आप इसमें फोटो और सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं। बात करते हैं Correction Date की, तो अगर Correction Date की बात करें तो 31/10/2023 से 2 नवंबर 2023 तक करेक्शन का समय दिया गया है। अगर कोई मिस्टेक हुआ रहेगा फॉर्म में, किसी प्रकार की दिक्कत आती है तो आप फॉर्म को करेक्ट कर सकते हैं, करेक्शन उसमें कर सकते हैं। एग्जाम डेट को लेकर के अभी कोई भी फिक्स डेट नहीं आया है। जैसे ही शेड्यूल के अकॉर्डिंग एग्जाम डेट क्लियर होता है, हम अलग से वीडियो बना करके आपको सेपरेटली तरीके से बता देंगे। एडमिट कार्ड एग्जाम से जस्ट पहले रिलीज होगा, उसके लिए भी हम अलग से वीडियो बनाएंगे। अभी के लिए हम डिस्कस करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। तो आप देख सकते हैं जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए जो शुल्क निर्धारित किया गया है वो सौ रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है। वहीं एससी, ST और दिव्यांग कैंडिडेट्स के लिए पचास रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है। Yes, we are talking about Jharkhand Staff Selection Commission अर्थात JSSC Jharkhand Lady Supervisor Competitive Examination 2023, जिसका नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। आज के इस वीडियो में हम Short Details of Notification का डिस्कशन कर रहे हैं। अगर आप अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, आप वीडियो के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, तो आपको यह सलाह दी जाती है कि आप ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करके फुल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके उसको पढ़ना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट विजिट कर नहीं पा रहे हैं या उसका लिंक नहीं मिल रहा है तो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कर सकते हैं। बात कर लेते हैं JSSC Lady Supervisor Exam Notification 2023 के Age Limit की बात करें तो जो आयु की गणना की जाएगी वह 1 अगस्त 2023 से इसके आयु की गणना की जा रही है, जिसमें न्यूनतम आयु सीमा 18 वर्ष और अधिकतम आयु सीमा 38 वर्ष निर्धारित की गई है। Age Relaxation की बात करें तो आयु में छूट भी प्रदान की जाएगी, उसके लिए आपको JSSC Jharkhand Lady Supervisor Competitive Examination Recruitment Rules 2023 के अकॉर्डिंग छूट दिया जाएगा। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं Jharkhand Lady Supervisor Recruitment 2023 के टोटल वैकेंसी डिटेल्स की बात करें तो कुल 455 पदों पर यह वैकेंसी निकाली गई है। जी हाँ दोस्तों, पोस्ट नेम की अगर बात करें तो कुल 444 पद लेडीज़ सुपरवाइज़र के लिए निर्धारित किए गए थे, संख्या बढ़ाई गई। आप देख सकते हैं लेडी सुपरवाइजर के लिए कुल 444 पदों का समावेश था, जो आप पदों की संख्या 455 निर्धारित की गई है। JSSC lady supervisor 2023, यहाँ पर जो कंफ्यूजन है आपको वैकेंसी डिटेल्स के बारे में, तो इसके लिए आप फुल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पढ़ लें। पदों की संख्या घटाई बढ़ाई जा सकती है, लगभग आप इसको साढ़े चार सौ पद मान करके चलें। बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन की, तो ओनली फॉर फीमेल कैंडिडेट्स, यानी यह सिर्फ एलिजिबिलिटी की बात करें तो लेडी सुपरवाइजर है तो लेडीज़ के लिए ही वैकेंसी है। बैचलर डिग्री होनी चाहिए किसमें, सोशियोलॉजी में, फिजिकल साइकोलॉजी में या होम साइंस में आपको बैचलर यानी स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप ज़्यादा डिटेल्स जानकारी लेना चाहते हैं एलिजिबिलिटी के लिए तो नोटिफिकेशन में संपूर्ण जानकारी अवेलेबल करा दी गई है। बात कर लेते हैं JSSC Lady Supervisor यानी JLSCE 2023 exam category wise vacancy details के बारे में, तो देख लेंगे आप। मैं थोड़ा बहुत जानकारी यहाँ पर दे दे रहा हूँ, अलग अलग पदों का विवरण दे दे रहा हूँ, 444 पदों का टोटल। अगर आप अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो नोटिफिकेशन में आपको फुल डिटेल्स मिल जाएगा। देख सकते हैं आप, लेडी सुपरवाइजर पोस्ट नेम जो आपका है वो लेडी सुपरवाइजर का पोस्ट है। कुल 444 पदों की वैकेंसी है। अनरिजर्व कैटेगरी की बात करें तो एक सौ सत्तासी पद, वहीं EWS के लिए इकोनॉमिकल वीक सेक्शन के लिए 44 पदों का समावेश किया गया है, जबकि बैकवर्ड क्लास फर्स्ट के लिए यानी बीसी फर्स्ट के लिए 42 पदों का समावेश किया गया है। वहीं बैकवर्ड सेकंड के लिए 35 पदों का समावेश किया गया है। एससी के लिए भी 35 पदों का समावेश किया गया है, जबकि अच्छे खासे पोस्ट एसटी कैंडिडेट के लिए निर्धारित किए गए हैं। कुल 101 पदों पर यह वैकेंसी निकाली गई है। एसटी के लिए कुल 444 पदों का समावेश किया गया है। तो ये आप टोटल वैकेंसी डिटेल्स को देख सकते हैं कि अलग अलग कैटेगरी वाइज क्या वैकेंसी है। अनरिजर्व कैटेगरी में कितना सीट्स है, EWS के लिए क्या सीट निर्धारित किया गया है, बीसी फर्स्ट और बीसी सेकंड के लिए क्या सीट निर्धारित किया गया है। साथ ही साथ एसटी और एसटी कैंडिडेट्स के लिए भी हमने संपूर्ण जानकारी दे दी है। क्षैतिज आरक्षण के लिए, दिव्यांग कैंडिडेट्स के लिए, एक्स सर्विसमैन के लिए, इन सारी चीज़ों के लिए अगर आप ध्यान, ध्यान देना चाहें तो आपको इसके लिए फुल नोटिफिकेशन पढ़ना पड़ेगा, वहाँ आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। फुल नोटिफिकेशन का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप how to fill Jharkhand lady supervisor recruitment online form 2023 कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है ये जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो इसके लिए अलग से हमने सेपरेट वीडियो बना करके रखा है, वहाँ से आप संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं करेंगे, यहीं तक आपको बताएंगे। आगे की जानकारी के लिए आप फुल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पढ़ लें। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप सभी से फिर एक नई वीडियो के साथ, एक नई वैकेंसी डिटेल्स के साथ। लेकिन अगर, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। लेते हैं आप सभी से विदा, मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। Till then good bye, thank you.